लेकिन हम 5 सितंबर को लेकिन क्यों मनाते हैं क्या आपको पता है क्या आपको यह भी पता है कि पूरी दुनिया में 5 अक्टूबर को लेकिन क्यों मनाया जाता है हमारे दूसरे राश्ट्रपती और पहले उपराश्ट्रपती सरपल्ली राधा कृष्णन का नाम सुना है आपने यह उनका बद्डे है और उनके बद्डे को हम Teachers Day के रूपे मनाते हैं और इस दिन Teachers Day बढ़ने की कहानी भी बड़ी दिल्चेस्प है, एक बार Radha Krishnan के बढ़ने को सेलिब्रेट करने के लिए उनके friends जित करने लगे, जैसे हमारे और आपके friends करते हैं जित कि बढ़ने मनाएंगे, वैसे ही वो सभी भी उनसे जित कर रहे थे, उन्होंने देखा कि भाई ये मानी नहीं रहें, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि मेरे बड़े को मनाओ, सेलिब्रेट करो, लेकिन इसे Teachers को समर्पित कर देना चाहिए, और मैं चाहता हूं कि ये Teachers Day के रूप में मनाया जाए, सरपली Radha Krishnan का मानना था कि Teachers का हमारे जीवन में महत पूर उनस्थान है, ये सिक्षक ही हैं जो हमें ज्यान देते हैं, जीवन जीने की कला भी सिखाते हैं, ये Teachers हैं जो जीवन में आने वाली चुनावतियों से लड़ना सिखाते हैं, और फ्यूचर को कैसे बहतर बनाया जा सकता है, उसके बार को बताते हैं, इसलिए शिक्षक को हमा जिरू कहते थे ना बच्चे ही हमारा भविश्य हैं तो उन्हें बेहतर इंसान बनाने के लिए सिक्षकों का पढ़ाई उन्होंने दोस्तों से कहा कैसा हो कि हमारा ये जन्दिल आप सिक्षकों को समझत करते हैं और फिर तभी से यानि 1962 से हर साल 5 सितंबर को सिक्षक दिवस मन मनाय जाता है वो मनाय जाता है पांच अक्टूबर को इसलिए मनाय जाता है क्योंकि युनेसको ने 1966 में इसकी घोशना की थी युनेसको के बारे में तो आप जानते ही होंगे और 1994 में उसको पूरी तरह से दुनिया के लिए घोशित कर दिया अगर युनेसको के बारे में न लिक्षक हमारे गुरू हैं और वो किस तरह हमें दुन्या को आगे देखने का नजरिया देते हैं सर्क पल्ली राधा कृष्णन आन्द प्रदेश यूनिवर्सिटी बियाच यू के वाइस चांसलर थे और दस साल डियू के भी चांसलर रहे थे तो हैपी टीचर्स डे